एक बार गौतम बुद्ध से उनके एक शिश्य ने सवाल पूछा कि गुरुजी, जल, अगनी, वायू ये सब तत्वों में से सबसे ज्यादा शक्तिशाली तत्व कौन सा है? गौतम बुद्ध ने उन्हें जवाब दिया कि सबसे ज्यादा शक्तिशाली पत्थर है, क्योंकि वह कठोड है. पर लोहे का हथोड़ा पत्थर के टुकड़े, टुकड़े कर देता है, इसलिए लोहा पत्थर से भी ज्यादा शक्तिशाली है. पर अगर हम बात करें आग की तो आग लोहे से भी ज्यादा शक्तिशाली है, क्योंकि लोहार आग की भठठी में लोहे को गला कर, उसमें से मन चाहा आकर दे सकता है. लेकिन आग चाहे कितनी भी भयानक क्यों न हो पर जल में वो ताकत होती है कि वो आग को शांत कर देता है इसलिए जल आग से भी ज्यादा शक्तिशाली है लेकिन इस जल के बने हुए बादलों को वायू कहीं से कहीं उड़ा कर ले जाता है इसलिए वायू जल से भी अधिक शक्तिशाली होता है किन्तु हमारी इच्छा शक्ती सबसे अधिक शक्तिशाली है क्योंकि वो तो इन वायू की दिशा को भी मोड सकती है इसलिए सबसे अधिक कोई तत्वर शक्तिशाली है तो वो है हमारी इच्छा शक्ती मनुश्य की इच्छा शक्ती से बलशाली तत्व और कोई नहीं हो सकता है यदि हम कोई काम अपनी इच्छा से करे तो हमें सफल होने में कोई नहीं रोक सकता है इसलिए हमें अगर सफल होना है तो कोई भी काम अपनी इच्छा से करना चाहिए क्योंकि हम सफल तभी हो पाते हैं जब हम दूसरों की नहीं बलकि खुद अपनी इच्छा से कोई काम में अपना सौ प्रतिशत देते हैं खुद अपनी इच्छा से शुरू किया हुआ काम कभी भी रुकता नहीं है और उसमें हमेशा सफलता मिलती ही है